कि अज़र प्रेंट्स तो स्वागर थे आप सभी का हमारे इस वीडियो में तो आज हम लोग बात करने वाले हैं ओपो फिंड एंड टू ख्लीप के बारे में नाम इतना बड़े को धेले हैं कि लोग को खुद को नहीं याद रहता होगा पड़के बताता होगा काची है नाम इसका फ्लीप का फ्रेंट्स नाम को हटा यह साइड में और यह पून जो है वह सैमसंग के फ्लीप फून से मतलब बिलता जुलता है और यहां पर आपको डायमेंसिटी 9000 प्लस का प्रोसेसर दिखने को मिल जाता है जो कि आप सब कुछ कर लिजेगा इसमें गेम उम तो सब का में खैल दो को हुआ मैथीं किमें स creativity भी करते हो सब अच्छे से होगा और यहां पर डिस्प्लै कर जो में डिस्प्ले है जो इसे खुलता है जो बड़ा वाला डिस्पलेश है वो 6.8 इंच का FHD Plus AMOLED देखने को मिल जाता है जो की इस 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 पैनल है जो की बहुत ही ज्यादा बैटरी पीचन डेफरेंट्स और जो छोटकी से डिस्पलेश हो कैमरा के जस्ट बगल में देखने को मिल जाता है है 6.28 cm और यहां पर आपको बैटरी की बात करें तो चाहराजार तीन सब्सकी बैटरी देखने को मिल जाती है तो फ्रेंट्स एक दिन से ज्यादा मतलब एक दिन तक आपका आराम से चलेगा क्योंकि सब इसमें बैटरी बचाने वाला है क्योंकि यहां पर प्रोशेसर जो है वह भी कम बैटरी खाता है और डिस्पले भी बहुत कम है वह इसीक वाला पैनल दिया हुए बहुती तकना डिस्पले है और फ्रेंट्स इसका जो हिंज है वो जैसे जिस से मसं के फ्लिप कोन में आप कर दिज्येगा मतलब बंक कर दिज और यहां सीरी पोपस्तों को चार्जर देखने को मिल जाता है जो कि 50 मेगा पिक्सल का सेंसर है जो कि सोनी का सेंसर दिया हुआ है और आगे आपको 32 मेगा पिक्सल का सेंसर दिखने को मिल जाएगा जो की वीडियो क्वालिटी सब चीज उसका तगड़ा होगा और फोन की प्रैजिंग की बात करें तो यह फोन करीब अब्याजार के करीब आएगा और फ्रेंट्स यह फोन में बस एक ही वेरियंट आएगा है स्टोरेज में एट प्लस टुफिटी सिक जीबी और यहां पर दो ही कलर आएगा ब्लैक और परपल लेकिन कंपनी वाला है ना खलाना ब्लैक धिमकाना परपल सब रख देता है वह बह अगर आपको हमारा वीडियो चल लगा हो तो अपली चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और वीडियो को लाइक कर लिए